Good morning students, class twelfth और लेसन नंबर टू हमारा चला हुआ था A Fellow-Traveller, ठीक है। और इसमें हमने थ्री पार्ट्स में इसको पढ़ लिया था पहले, और अभी इसका हमारा लास्ट पार्ट है और इसको हम आज पढ़ लेंगे जो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद कुछ बच्चे कह रहे थे ग्रामर की वीडियोस नहीं आ रही हैं, तो ग्रामर की वीडियो जो है वो नेक्स्ट वीक जल्दी आएंगी, क्योंकि अभी हम इसलिए वीडियो नहीं डाल रहे हैं क्योंकि हमारे पास अभी ना तो माइक है और लॉकडाउन की वजह से और मार्केट्स प्रॉपर ओपन नहीं हुई हैं, तो इस वजह से माइक नहीं मिल पा रहा है। और विदाउट माइक आवाज़ जो है वो बच्चों को क्लियर नहीं हो पाती है, तो आ, हमारा जो माइक है वो इस वीक शायद आ जाएगा, तो नेक्स्ट वीक से हम ग्रामर की वीडियोस डालना शुरू कर देंगे। तब तक आप लास्ट वीडियोस को प्रॉपर तरीके से कंप्लीट कर लें और कुछ जो न्यू बच्चे हैं वो भी कंप्लीट कर लें, और अधिक से अधिक इसको चैनल को सब्सक्राइब करें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे, ठीक है। तो अभी हम इसको देखते हैं पैराग्राफ को। I took up my paper, मैंने अपने अखबार को रख दिया, उठा लिया। एंड ही केम, और वह आया। एंड सेट ऑन इट, और इस पर बैठ गया। फुलिश फेलो, मूर्ख साथी। I said, मैंने कहा। You have delivered yourself into my hands, तुम स्वयं मेरे हाथों में पड़ गए हो, या तुमने स्वयं स्वयं को मेरे हाथों में सौंप दिया है। I have but to give this respectable weekly organ of opinion a smack on both the covers. इस सम्मानित साप्ताहिक पत्रिका को, ऑर्गन ऑफ ओपिनियन होता है समाचार पत्र या पत्रिका, और अ स्मैक मीन्स होता है आ, वार करना, एक तरह से प्रहार करना। तो इस सम्मानित साप्ताहिक पत्रिका को दोनों ओर से एकदम बंद करते ही या दोनों ओर से इस पर वार करते ही, and you are a corpse, तुम एक शव बन जाओगे। कहने का मतलब है जिस अखबार पर वो बैठा था, अगर वो उस अखबार पर वार कर देता, अब हमारा सहयात्री कौन था, जो फुलिश वो मूर्ख था, मतलब मच्छर था, मॉस्किटो, तो उस पर अगर वो वार कर देता तो वो तुरंत ही क्या बन जाता, शव बन जाएगा। Neatly sandwiched between an article on peace traps, peace trap and another of the modesty of Mister Hughes.
तथा the modesty of mister Hughes दो लेखों के बीच भिजकर तुम सैंडविच बन जाओगे। यानी ये अखबार पर दो लेख लिखे थे, एक तो पीस ट्रैप्स और एक the modesty of mister Hughes. इन दोनों के बीच में भिजकर वो क्या बन जाएगा, एक सैंडविच बन जाएगा। बट लेकिन I shall not do it, मैं यह नहीं करूँगा या मैं ऐसा नहीं करूँगा। I have रिप्राइव्ड यू, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा या मैंने तुम्हारा पुनरुद्धार किया है, पुनः उद्धार, ठीक है। एंड और I will satisfy you, मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ दैट की व्हेन जब दिस लार्ज एनिमल सेज, यह भारी भरकम विशाल प्राणी, पशु जैसा प्राणी कुछ कहता है, ही मीन्स इट, तो उसे करके दिखाता है। मोरेवर, इसके अतिरिक्त, I no longer desire to kill you, अब मेरी तुम्हें मारने की कोई इच्छा भी नहीं है। थ्रू नोविंग यू बेटर, तुम्हें अच्छी प्रकार से जानने के बाद या समझने के बाद, I have come to feel, shall I say, a sort of affection for you, मुझे तुम्हारे प्रति एक प्रकार का स्नेह का अनुभव होने लगा है, यानी प्रेम का अनुभव होने लगा है। आई फैंसी, मुझे लगता है, दैट की S T Francis would have called you little brother, कि सेंट फ्रांसिस तुम्हें छोटा भाई कहते। I can not go so far as that in Christian charity and civility, मैं क्रिश्चियन चैरिटी, ईसाई उदारता, एंड सिविलिटी और शिष्टता या सभ्यता के समान इतना आगे नहीं बढ़ सकता। बट लेकिन I recognise a more distant relationship, मैं इससे अधिक दूर का संबंध मानता हूँ। फॉर्चून, भाग्य ने, has made us fellow travellers on this summer night, इस गर्मियों की रात में हमें सहयात्री बना दिया है। I have interested you, मैं तुम्हें आनंददायक लगा हूँ। एंड और यू हैव इंटरटेन्ड मी, और तुमने मेरा मनोरंजन किया है। द ऑब्लिगेशन इज म्यूचुअल, एहसान दोनों तरफ से है या दोनों ओर से है। And it is founded on the fundamental facts, और यह इस मौलिक तथ्य पर आधारित है दैट की वी आर फेलो मॉर्टल्स, हम सह, हम दोनों नश्वर प्राणी हैं। फेलो मॉर्टल्स दोनों नश्वर सहयात्री हैं। The miracle of life is ours, हमारे जीवन के चमत्कार या जीवन के in common and its mystery too, जीवन के सुखद क्षण तथा दुखद दोनों ही समान रूप से हम दोनों में विद्यमान हैं, यानी दोनों में सुख और दुख जो हैं वो विद्यमान हैं। आई सपोज, मैं समझता हूँ या मैं मानता हूँ, you do not know anything about your journey, कि तुम अपनी इस यात्रा के संबंध में कुछ नहीं जानते हो या तुम्हें कुछ नहीं पता होगा। आई एम नॉट श्योर, मुझे पूरा विश्वास नहीं है दैट कि I know much about mine, कि मैं अपनी यात्रा के संबंध में अधिक जानता हूँ। वी आर रियली, हम <clears throat> वी आर रियली, वास्तव में, when you come to think of it, जब तुम इस प्रकार का विचार किया जाए, ए गुड डील अलाइक, तो हम एक समान हैं। यदि वास्तव में इस प्रकार का कोई विचार किया जाए तो हम वास्तव में एक समान हैं। जस्ट एप्रिशंस, केवल एक आभास, that are and then are not, जो कभी है और कभी नहीं है। केवल एक आभास है जो कभी है और कभी नहीं है। दोबारा देखो यहाँ से इसको, जस्ट एप्रिशंस केवल एक आभास, दैट आर जो कभी है, एंड देन आर नॉट और कभी नहीं है। Coming out of the night into the lighted carriage, रात के समय प्रकाशित गाड़ी में आते हुए, fluttering about the lamp for a while, और थोड़ी देर प्रकाश के या लैंप के चारों ओर फड़फड़ाते हुए, and going out into the night again, और रात में ही बाहर चले जाते हुए, परहैप्स शायद, यानी वो रात्रि में ही जो मच्छर था वो फड़फड़ा रहा था और रात्रि में ही बाहर चला गया। गोइंग ऑन टू नाइट सर, आज रात आगे जा रहे हो श्रीमान, said a voice at the window, खिड़की पर एक आवाज़ ने कहा, खिड़की पर एक आवाज़ ने कहा, आज रात आगे जा रहे हो श्रीमान। It was a friendly porter giving me a hint, वह एक मित्रतापूर्ण कुली था जो मुझे संकेत दे रहा था दैट की दिस वॉज माई स्टेशन, यह मेरा स्टेशन है। आई थैंक्ड हिम, मैंने उसे धन्यवाद दिया, मैंने उसे धन्यवाद दिया। एंड सेड, और कहा, I must have been dozing, कि मैं झपकी ले रहा हूँगा। झपकी लेने यानी नींद आ गई होगी हल्की। एंड और सीजिंग माई हैट, और अपना टॉप एंड स्टिक और छड़ी लेकर, I went out into the cool summer night, मैं गर्मियों की सुहावनी रात में बाहर आ गया। एज, जैसा कि, I closed the door of the compartment, मैं डिब्बे का दरवाज़ा बंद कर रहा था। जैसे ही मैं डिब्बे का दरवाज़ा बंद कर रहा था, I saw my fellow traveller fluttering round the lamp, तो मैंने अपने सहयात्री को लैंप के चारों ओर मंडराते हुए देखा। यानी उसका सहयात्री जो था वो एक मच्छर था। ठीक है, तो ये आपका फोर्थ पार्ट यहाँ तक कंप्लीट हो गया है। अब इसके आप वर्ड मीनिंग और हिंदी कंप्लीट कर लेंगे। क्वेश्चन आंसर हम बाद में कराएंगे। अगर स्कूल लेट खुलते हैं तो क्वेश्चन आंसर भी करा देंगे बीच में ही वीडियो बना करके एक दिन, और अगर जल्दी खुल जाते हैं तो फिर तभी आपके क्वेश्चन आंसर कराए जाएंगे। प्लीज़ सभी बच्चे जो हैं हिंदी को continue अपनी कॉपी में करते रहें, नोटबुक में नोट डाउन। ठीक है, थैंक यू।